मेरा बुत सबसे मजबूत अभियान के तहत आज विदान सबाब इदरवार ग्राम करहिया वे कारिक्रम आयोजित किया गया कारिक्रम में वरिष्ट भाज्मा नेता एवं जन सेवक शरी मोहन सिंग राठोर जी ने सम्मिलित होकर प्रदानमंत्री का मार्क दर्शन प्राप्थ किया एवं समस्त कारिकरताओं के साथ समभात कर चर्चा की गई मोधी छी के द्वारा दिये गए संदेश को घर घर तक पहुँचाने का नेने लिया गया प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मोतिलाल नहरू स्टेडियम में मेरा बुथ सबसे मजबूत अभियान के तहट 543 लोकसभाओं के 10 लाक और मद्रदेश के 64100 बुथ के कारिकरताओं को डिजिटली संबोधित किया सभी राज्यों के विदान सबा शेत्रों से 3000 कारिकरता भी मौजूद रहे वहीं इस अभियान के तहट आज विदान सबा अभितरवार ग्राम करहया से यशश्वी प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के भाजबा के लाकों समर्पित कारिकरताओं से संबाद मेरा बूत सबसे मजबूता योजित कारिकरम में संबिलित होकर मानिने प्रदान मंत्री जी का मार्ग दर्शन प्राप्त किया साथी समस्त कारिकरताओं के साथ समबात कर चर्चा की इस अफसर पर मंडल अध्यक्ष एवं जन पधर सदस से सर्पंच एवं समस्त भारती जनतापार्टी की कारिकरता गड़ एवं जन सेवक साथी उपस्तित रहे इस दुरान जन सेवक मोहन सिंग राठोर ने कहा कि कारिकरताओं के साथ मिलकर बानिने प्रदान मंत्री नरिंद्र मोधी जी के द्वारा दे गए संदेश को घर-घर जन संपर का बियान चौपाल एवं घर-घर आंगन तक पहुचाने का निड़ने लिया गया और मानिने प्रदान मंत्री नरिंद्र मोधी जी के नौ वर्ष के चाशनकाल के उपलब्दियों की जानकारे भी सभी आमजन तक पहुचाया जाएगा आज करईया में जिस तरीके से आपने प्रग्राम रखा है मानिने प्रदान मंत्री नरिंद्र मोधी जी द्वारा कि मेरा बूस सबसे मजबूत इसके आप क्या कहना चाहूएगा आज पूरे मद्ध प्रदेश में 64000 जो कारकरता है जो बूत की जिम्मेदारी समाल रहे हैं उनको मानिन मोधी जी ने संदेज दिया है कि हमको बूत को किस प्रकार से मजबूत करना है किस प्रकार से हमें समाच स्भा के छेतर में काम करने हैं किस प्रकार से हम गाओं का व्यक्ती है जिसकी आवश्यक्ताओं की हमें पूरती करनी है उसके लिए क्या क्या हमारे तरीके होज़कते हैं उसके हमने सबने बैठकर मानी मोदीजी को सुना और उनका जो संदेस है और मद्धविदेस की सरकार की जो नीतिया है जो गरीबों के हितों में है जो महलाओं के हितों में है जो शोशित पीरित के साथ कंदे से कंदा मिलाकर काम करने का जो उनका संदेश है उसको हम लोगों ने लिया है इस संदेश को लेकर हम घर घर तक जाएंगे चौपाल तक जाएंगे और घर आंगल तक जाकर हम इस संदेश को जनता के बीच में पहुचाएंगे उस कारकर को संदेश को लेकर हम उनके बीच में जाना चाहते हैं आज मानने मंडल अद्यक्ष जी के नेतर्त में उनकी अद्धक्ष था मैं आज का कारिकम था यहां ग्रम पंचायत के सरपंच है राजेश जी वो भी यहां उपस्तित थे और प्रतिक बूत का जो हमारा बूत बूत का महामंतरी है बियले है और पूरी उनकी टीम है वो यहां उपस्तित थी जे संदेश को हम लेकर जा रहे हैं